हम्म, तो चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, तो देखिए अगर आप UPSSSC PET की तैयारी कर रहे हैं, UPSSSC pet की तैयारी कर रहे हैं, तो आप ये मानकर चलिए कि देखिए UPSSSC pet में टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 100 क्वेश्चन में आपको 20 क्वेश्चन मिल जाएंगे डीआई से, यानी डेटा इंटरप्रिटेशन से, ठीक है। तो इसकी वेटेज क्या है आपको समझ में आ गई होगी। तो अगर आप इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को देख लीजिए। वैसे अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो बस थोड़ा सा ध्यान दे देंगे तो यहाँ से आपका 20 क्वेश्चन में से 20 क्वेश्चन तो आपका पक्का हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस क्या कह रहे हैं। तो हम इसके यानी डीआई की ही प्रैक्टिस हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित दंड आरेख में, देखिए दंड आरेख है, ध्यानपूर्वक इसको पढ़ना है, ठीक है। नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना है। तो दंड आरेख क्या है, आईपीएल में है, तीन अलग अलग मैच दिखाए गए, यानी खिलाड़ियों ए बी सी के द्वारा बनाए गए रनों को दर्शाता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक बॉक्स, यहाँ पर बॉक्स बनाया हुआ है, देखिए यहाँ पर आपको बॉक्स दिख रहा होगा। तो पहला यहाँ पर ये दिख रहा है ए, तो ये हो जाएगा ए के लिए। दूसरा वाला बॉक्स देखिए यहाँ पर लाइन खींची हुई है, यानी ये हो जाएगा बी के लिए हो जाएगा। तीसरा डॉट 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 करके है तो ये हो जाएगा सी के। सिमिलरली यही आगे बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं, हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है। हमसे क्वेश्चन पूछा है कि 2017 में बी द्वारा बनाए गए रनों से रनों से 2020 में ए द्वारा बनाए गए रनों का प्रतिशत क्या है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए ना, जब भी इस तरह में क्वेश्चन आए ना तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं, मे भी हो सकते हैं, बट 100% नहीं तो, लेकिन थोड़े बहुत तो आप कंफ्यूज जरूर हो सकते हैं। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा कुछ कीवर्ड्स होते हैं जिनको पकड़ना बहुत ज़रूरी होता है। तो देखिए यहाँ पर अगर आपको से दिख रहा होगा, ठीक है, से दिख रहा है, यानी ए द्वारा बनाए गए रनों से, ए द्वारा सॉरी बी द्वारा बनाए गए रनों से, तो देखिए यहाँ पर एक कीवर्ड आपको दिख रहा है, कीवर्ड है ये, ठीक है। ये आपको इंडिकेट करेगा कि आपको किसको नीचे रखना है, मतलब कौन सी वैल्यू को नीचे रखना है और कौन सी के ऊपर रखना है, परसेंटेज फाइंड आउट करते समय। तो सबसे पहले तो देखिए 2017 में बी, 2017 को पहले ढूंढ लीजिए, 2017 मिल गया, बी मिल गया, यानी 2017 के बी, बी के कितना कितना है, कितना रन दिया है, 512 दिया है, ठीक है। और 2020, सॉरी क्या लिखा रहा है, 2020, 2020 ए, तो 2020 यहाँ ढूंढ लीजिए, मिल गया, ये हो गया, सॉरी ए हमको चाहिए, बी नहीं चाहिए, तो ए चाहिए। तो 2020 में ए कौन सा है, तो ये है, ए है, कितना रन है, 414 रन, ठीक है। तो जब भी परसेंटेज हमको निकालना है तो इसमें हमें कम से कम देखिए क्या होता है, परसेंटेज में इसमें से कोई ना कोई एक वैल्यू नीचे आएगी, फिर हमें इसे क्या करना है, 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इसमें एक वैल्यू नीचे आएगी और यहाँ ऊपर क्या आएगा, तो इस सब चीज़ों को हम कैसे डिसाइड करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन जब भी आपके सामने बने ना, तो कह रहा है कि 2017 में बी द्वारा बनाए गए रनों से, तो जहाँ जहाँ आपको से दिख जाए तो उसको आप क्या करिए, नीचे रख दीजिए। तो नीचे कौन सा हो जाएगा, बी वाला पोर्शन को नीचे रखने के लिए कह रहा है तो 512 हो जाएगा नीचे। बाकी हमसे उसका परसेंटेज ही पूछा है तो बी वाले यानी ए वाले को हम कहाँ रख देंगे, 414 ऊपर रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ से अपना क्या हो जाएगा, परसेंटेज हमको मिल जाएगा, ठीक है। बस अब इसको क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम उसको दो से काट देते हैं, तो दो से इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार, जीरो, दो सत्ते चौदह। इसको दो से काटेंगे तो कितना जाएगा, दो दूना चार, दो पच्चीस दस, दो छक्के बारह। अब एक काम करते हैं, देखिए थोड़ा सा हम इसको चेंज कर लेते हैं। अब इसको हम एक काम करते हैं, चार से काट देते हैं, तो यानी कितने बार में, चौंसठ बार में कट जाएगा। देखिए चार छक्के चौबीस और चार चौको सोलह, और इसको चार से काटेंगे तो पच्चीस बार में कट जाएगा, ठीक है। अब जो बचे हैं उनको क्या करते हैं, तो देखिए इनको इनसे मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं। तो पच्चीस सत्ते कितना होता है, एक सौ, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर होता है। तो एक सौ पचहत्तर को हम क्या पचहत्तर लिख लेते हैं, एक कैरी हो जाएगा और पच्चीस दूना पचास और एक इक्यावन हो जाएगा, ठीक है। डिवाइड बाई सिक्सटी फोर। अब इसको हमें काटना है, तो कैसे इसको सॉल्व करेंगे, तो देखिए छः का टेबल देखिए चौंसठ है, यहाँ पर हमको अगर दो डिजिट में लेकर देखें तो एक बार में नहीं जाएगा, तो यहाँ से हमें तीन डिजिट लेनी पड़ेगी। तीन डिजिट लेकर देखेंगे तो चौंसठ का टेबल पढ़ते जाएंगे तो देखिए चौंसठ यानी छः अट्ठे अड़तालीस, तो पचास के आसपास हम पहुँच गए। छः का टेबल दो डिजिट में देख लीजिए कहाँ तक पहुँच रहा है, तो छः अट्ठे अड़तालीस और आठ बार में हम चेक कर लेते हैं कितना आ रहा है, तो आठ आठ को इससे मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं, आठ चौको बत्तीस और आठ छक्के अड़तालीस और तीन इक्यावन, पाँच सौ बारह आ रहा है, यहाँ पाँच सौ सत्रह है, मतलब हमारा कितने बार में चला जाएगा, एक बार में चला जाएगा, ठीक है। तो इसमें से पाँच सौ सत्रह में से पाँच सौ बारह घटाएंगे तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा और एक यहाँ पाँच यानी पचास हो जाएगा। अब देखिए ये नहीं जा रहा, मतलब यहाँ हमें जीरो बढ़ाना पड़ेगा और यहाँ जीरो बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो अस्सी और ऑप्शन को भी साथ में चेक करते रहिए। देखिए यहाँ पर सेवेंटी नाइन पॉइंट समथिंग है, यहाँ पर एट्टी पॉइंट समथिंग है, एट्टी वन पॉइंट समथिंग है, सेवेंटी एट है, एट्टी है। तो देखिए इतना तो आपको श्योर है कि एट्टी तो आपको मिल ही गया और एट्टी और किसी ऑप्शन में नहीं है। तो इस प्रकार आप इस आंसर को टिक कर कर आगे निकल सकते हैं। और बाकी अगर मान लीजिए एट्टी दो ऑप्शन में मिल जाए तो आप उसको क्या कर लीजिए, थोड़ा सा एक डिजिट और फाइंड आउट कर लीजिए, एक डिजिट और फाइंड कर लेंगे तो फिर वहाँ से आपका आंसर बन जाएगा। चलिए देखिए इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग अटेम्प्ट करने वाले हैं, डीआई के बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। अगर आप नए हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, ये सब आप काम कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।